हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर एट की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी ये वर्कशीट 8 मार्च 2022 के लिए है, जिसकी थीम है फैमिली। तो शुरू करते हैं। टॉपिक है चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र टू में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक व अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो यहाँ पर यह है चित्र वन और यह है चित्र टू। तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ लैंप में कितनी लाइन है, तीन लाइन है, लेकिन यहाँ पर लैंप में कितनी लाइन है, चार। तो यहाँ पर एक मिस्टेक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर ये जो बीच में लाइन है इसके दोनों तरफ तीन तीन लाइनें हैं, लेकिन यहाँ पर कितनी है, यहाँ तीन है और यहाँ पर चार है, तो एक मिस्टेक यहाँ पर है। नेक्स्ट बच्चों आप देखेंगे यहाँ पर ये जो यहाँ पर ये बाउल रखा हुआ है, इसके पास में कोई भी प्लेट नहीं है, लेकिन इस पिक्चर में यहाँ पर एक प्लेट रखी हुई है, तो एक मिस्टेक यहाँ पर है। अब बच्चों देखेंगे यहाँ पर ये जो गर्ल है इसके ये जो कैप है इसमें चार फूल हैं, लेकिन यहाँ पर कितने हैं, तीन, तो एक मिस्टेक यहाँ पर है। अब बच्चों नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर बच्चों ब्लैक कलर है, लेकिन यहाँ पर क्या है, कोई कलर नहीं है, तो यहाँ पर ये नेक्स्ट मिस्टेक है। तो इस तरीके से आप इन गलतियों को फाइंड आउट करेंगे और यहाँ पर मार्क कर देंगे। अब यह टॉपिक है नया घर। सिद्धि का नया घर तैयार है। नया घर बनने की खुशी में एक छोटा सा कार्यक्रम आयोजित किया गया है। सजावट का काम सिद्धि और उसकी बहन रिद्धि को दिया गया है। घर में तीन रंगोलियां बनाना तय हुआ। दोनों ने सोचा है कि रंगोली को रंग बिरंगे दियों से सजाएंगे। सबसे पहले उन्हें घर के बाहर एक दस पत्तियों वाली बड़ी सी रंगोली बनानी है। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से पत्तियां बनानी है। वे हर पत्ती में गुलाबी रंग के पांच दिए लगाना चाहती हैं। तो बताइए उन्हें कितने दिए गुलाबी रंग से रंगने होंगे। तो यहाँ पर संकेत दिया गया है दस बार पाँच। तो किस तरीके से उसे पत्तियां बनानी है, दस, यानी कि दस पत्तियों वाली रंगोली बनानी है और प्रत्येक पत्ती में उसे पांच दिए लगाने हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, दस से पाँच में मल्टीप्लाई कर देंगे। दस पंजे पचास, it means उन्हें पचास दिए गुलाबी रंग से रंगने होंगे। बच्चों यहाँ पर जो संकेत है दस बार पाँच, इसका मतलब है कि दस गुणा पाँच। अब ऐसे ही नेक्स्ट है, वे दोनों घर के बरामदे में आठ पत्तियों वाली रंगोली बनाकर हर पत्ती को सात हरे दियों से सजाना चाहती हैं। उन्हें कितने दिए हरे रंग से रंगने होंगे। तो जैसे अभी हमने फर्स्ट सवाल किया वैसे ही इसे करेंगे। तो आठ पत्तियों वाली रंगोली बनानी है और सात प्रत्येक पत्ती में दिए लगाने हैं। तो आठ से हम सात में गुणा कर देंगे, आठ सत्ते छप्पन, it means उन्हें छप्पन दिए हरे रंग से रंगने होंगे।
अब नेक्स्ट है बैठक के अंदर छह पत्तियों वाली छोटी सी रंगोली बनाई जाएगी। हर पत्ती को पांच पीले दियों से सजाने का सोचा गया। उन्हें कितने दियों को पीला रंगना होगा? तो इसके लिए छः से पाँच में गुणा कर देंगे, छः पंजे तीस, तो उन्हें तीस दिए पीले रंग से रंगने होंगे। नेक्स्ट है सभी रंगोलियों को सजाने के लिए उन्हें कुल कितने दिए रंगने होंगे? तो सभी रंगोलियों में कितने कितने दियों की ज़रूरत हुई? गुलाबी रंग के दिए हैं पचास और हरे रंग के हैं छप्पन और पीले रंग के हैं तीस, तो टोटल कितने हो गए प्लस कर लेंगे। तो बच्चों आप इन्हें प्लस इस तरीके से भी कर सकते हैं, पचास लिख लेंगे, उसके बाद छप्पन और यहाँ पर तीस, तो यहाँ पर छः में हमने यहाँ छः लिख लिया, पाँच और तीन कितने हुए, आठ और पाँच तेरह, तो टोटल कितने हो गए एक सौ छत्तीस। तो उन्हें कुल एक सौ छत्तीस दिए रंगने होंगे। तो इसी के साथ आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वर्कशीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.